नमस्कार and I welcome to Sticky Knowledge. आज का हमारा चर्चा का विषय है भाषा संगम परियोजना। भाषा संगम परियोजना क्या है, आइए जानते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्र सरकार ने सीबीएसई यानी केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से मान्यता प्राप्त स्कूलों में पढ़ने वाले हर एक विद्यार्थी को 22 भाषाएं सिखाने के लिए bhasha sangam scheme परियोजना की शुरुआत की गई है। वर्ष 2018 के नवंबर महीने में केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय की ओर से bhasha sangam scheme की शुरुआत की गई थी। भाषा संगम परियोजना में पहली कक्षा से बारहवीं कक्षा तक के छात्रों को शामिल किया गया है। इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य पहली कक्षा से बारहवीं कक्षा तक के छात्रों को हिंदी और अंग्रेजी भाषा के अलावा अलग-अलग प्रदेशों की क्षेत्रीय भाषाओं में बोलना सिखाना है। विभिन्न भाषा को सिखाने के लिए प्रार्थना के समय और उसके बाद हर भाषा के पांच वाक्य बोलने होंगे। सभी विद्यार्थियों को सिंधी, बंगाली, बोडो, असमिया, तमिल, उर्दू, कन्नड़, तेलुगु, कश्मीरी, कोंकणी, गुजराती, मैथिली, मलयाली, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली और डोंगरी भाषा बोलनी सिखाई जाएगी। भाषा संगम में विद्यार्थियों को सिखाने के लिए 22 भारतीय भाषाओं को शामिल किया गया है, जिसमें से 14 भाषाओं को मूल संविधान में शामिल किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में संविधान की आठवीं अनुसूची में सिंधी भाषा को शामिल किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में संविधान की आठवीं अनुसूची में कोंकणी भाषा, मणिपुरी भाषा और नेपाली भाषा को शामिल किया गया था। वर्ष 2004 में संथाली, मैथिली, डोंगरी और बोडो भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था। तो आज का हमारा टॉपिक यहीं पे समाप्त होता है। फिर मिलेंगे आपसे किसी नए टॉपिक पे। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you all.